Krishna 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 Krishna.
नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, निर्जला एकादशी आने वाली है और निर्जला एकादशी कब मनाया जाएगा, सत्रह तारीख या अठारह तारीख, इसके ऊपर बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है सभी लोगों के बीच में। तो जो भी वैष्णव संप्रदाय है, जो उदया तिथि के हिसाब से निर्जला एकादशी रखना चाहते हैं, जो द्वादशी युक्त शुद्ध निर्जला एकादशी रखना चाहते हैं, वो 18 जून को रखेंगे निर्जला एकादशी। स्मार्त मत से 17 जून को निर्जला एकादशी की व्रत रखा जाएगा। अब एक क्वेश्चन और भी आती है कि दीदी अगर 18 जून को निर्जला एकादशी की व्रत रखूं तो 17 जून को फिर क्या खाऊं? तो ये आप देखो, 17 जून का जो है ना दसवीं के सारे नियम पालन करो, उसके साथ साथ चावल ग्रहण नहीं मत करना, क्योंकि उस दिन एकादशी तिथि लगी हुई है, इसलिए हमें चावल नहीं खाना चाहिए। अगर संभव है तो दोनों दिन की एकादशी की व्रत रख सकते हैं, दोनों दिन निर्जला तो नहीं रख सकते, लेकिन पहले दिन में भी व्रत रख सकते हैं, फलाहारी रह सकते हैं और दूसरे दिन में आप व्रत रख सकते हैं। तो इस वीडियो में ना अभी हम बहुत ही सरल विधि से देख लेंगे कि पूजन हमें कैसे करनी है। निर्जला एकादशी के लिए चौकी सजा लेंगे पहले। तो देखिए यहाँ पे ना दान का बहुत बड़ा महत्व है और उसमें से भी सबसे बड़ा दान होता है घड़ा दान, जल दान। घड़ा दान कैसे करनी है इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो में आप लोगों को डिटेल्स में बताकर बनाने की कोशिश करूंगी। फिलहाल मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो देखिए एक घड़ा आपको नया लेना है जिसमें थोड़ी सी पानी आ जाए, लोगों को काम आ जाए इस तरह का, ठीक है। अब इस घड़े के ऊपर हम चंदन से स्वास्तिक बनाएंगे, साथ में कंठ में मौली बांधेंगे और शुद्ध जल से घड़े को भर लेंगे। शुद्ध जल के जगह पे आप शरबत भर सकते हैं। शरबत भरने का नियम भी है, लेकिन घड़ा खराब होने के कारण बहुत लोग सिर्फ शुद्ध जल रखते हैं और जो शरबत बनाने का सामग्री होते हैं जैसे चीनी, नींबू शरबत या दही वगैरह, लस्सी, जो भी आप देना चाहते हैं वो अलग से दान कर लेते हैं। घड़े के ऊपर जो ढक्कन लगाया जाता है इसके ऊपर आम, ककड़ी, थरमूज, खरबूजा, कोई भी जो ऋतु फल होते हैं, रसीले वाले फल होते हैं ना, वो फल रखा जाता है। अब इस फल को भी ऊपर रख देंगे हम और इसके साथ साथ थोड़ा सा जितने भी आपके सामर्थ्य है उस हिसाब से दक्षिणा रख दीजिएगा। ये जो संपूर्ण घड़ा तैयार होता है, ठीक है, इसी का दान किया जाता है। अब ये दान आप किसको करेंगे? ब्राह्मण को कर सकते हैं, पुरोहित को कर सकते हैं, मंदिर में दान कर सकते हैं, किसी भी ज़रूरतमंद व्यक्ति को ये दान कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको एक चौकी लेनी है, पीला कपड़ा लेना है। गणेश जी की पूजन इस दिन जरूर करनी चाहिए, बहुत बड़ी एकादशी है। साथ साथ में धूप दीप ले लीजिए, अपने लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो उनकी पूजन कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारे सामग्री के बारे में मैंने पहले ही आप लोगों से बता के रखा है, वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, एक बार चेक कर लीजिएगा। और अब जो है हम तिल का आसन लगाएंगे। सबसे पहले भगवान श्री विष्णु नारायण के नाम पे तिल का आसन लगाएंगे, दीपक के लिए तिल का आसन लगाएंगे और उसके साथ साथ आप जो भी भगवान का पूजा करना चाहते हैं, जैसे आपके पास राधा कृष्ण जी विराजमान है, राम दरबार विराजमान है, तो भगवान नारायण की जो भी स्वरूप आपके पास है आप उनकी पूजन इस दिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लक्ष्मी नारायण जी की फ़ोटो ले लिया है। लक्ष्मी नारायण जी की फ़ोटो में चंदन का टीका या कुछ भी लगा हुआ है तो बहुत अच्छे से साफ़ कर लीजिए पूजा से पहले ही।
और आज के दिन याद रखना कि बिल्कुल भी चावल का यूज़ नहीं होता है, तिल का यूज़ होता है। तो तिल का आसन लगा के हम घी का दीपक प्रज्वलित करेंगे और धूप बत्ती प्रज्वलित करेंगे। तो इस तरह से चौकी को सबसे पहले सजा लिया जाता है। भगवान विष्णु जी के नाम लेते हुए ओम विष्णु ओम विष्णु ओम विष्णु, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, निर्जला एकादशी की संकल्प लेते हुए आप इस पूजन को शुरू करेंगे। हाथ में थोड़ी सी तिल और थोड़ी सी फूल लेके आप जिस तरह से भी व्रत रखना चाहते हैं इसकी संकल्प ले लीजिए कि हे भगवान श्री विष्णु नारायण, मैं निर्जल रह के या मैं फलाहारी रह के या जो भी जिस तरह से भी आपका शरीर साथ देता है उस तरह से व्रत करना चाहते हूँ, मेरे सभी मनोकामना को पूर्ण कीजिएगा और मेरा व्रत बिल्कुल साधारण तरीके से बहुत ही आराम से ये व्रत मेरा संपूर्ण हो जाए, इसके लिए आप मुझे आशीर्वाद कीजिएगा। तो एक संकल्प हमें ज़रूर लेनी चाहिए। जिस तरह से संकल्प लेने के बाद एक थाल मैंने यहाँ पे ले लिया है, जहाँ पे आप लड्डू गोपाल जी या राधा कृष्ण जी या राम दरबार या गणेश जी जिनकी भी पूजन करना चाहते हैं, ठीक है, तो उनकी पूजन आपको करना है। तो सबसे पहले स्नान की बहुत महत्व होता है इस दिन। तो सबसे पहले ओम भगवते वासुदेवाय नमो नमः, ओम भगवते वासुदेवाय नमो नमः, ओम भगवते वासुदेवाय नमो नमः, इस तरह से मंत्र पढ़ते हुए भगवान गणेश जी के लिए मंत्र पढ़ते हुए उनकी स्नान कराएंगे। तो सबसे पहले जल से स्नान कराएंगे, फिर अगर पंचामृत से स्नान कराएंगे, उसके बाद फिर से शुद्ध जल से स्नान कराएंगे। तो इसी तरह से भगवान का जब स्नानाभिषेक हो जाता है उसके बाद भगवान का जो विग्रह है उनको बहुत अच्छी तरह से कोई अच्छा साफ सुथरा कपड़े से, रुमाल से पोंछ लीजिएगा, क्योंकि जो है ना भगवान का जो मूर्तियाँ होती है ये पीतल से बना हुआ रहता है और पीतल अगर पानी लगा रहेगा तो उसमें दाग आ जाते हैं, फिर वो भगवान का जो स्वरूप है वो अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए आपको भगवान का स्वरूप हमेशा चमकदार और सुंदर रखना चाहिए। इसके बाद हम गणेश जी को आसन देंगे। ओम गांग गणेशाय नमः, ओम गांग गणेशाय नमः, ओम गांग गणेशाय नमः, हे गणेश जी आसन ग्रहण करें। इसके बाद हम आप लड्डू गोपाल जी की अगर सेवा करते हैं तो उनको पोशाक पहनाएं। एकादशी के दिन पीला कलर का विशेष महत्व है, पीला भोग, पीला फूल, पीला फल, पीला ड्रेस इत्यादि पहनाना चाहिए। और ख़ुद भी अगर पीला कलर पहनते हैं तो बहुत अच्छा माना जाता है। तो हम लड्डू गोपाल जी को ड्रेस पहना दिया है। इसके बाद जो जल आपके पास है, शुद्ध जल, इसमें आपके पास अगर कुश है तो कुशा से भी आप स्नान करा सकते हैं, और अगर नहीं है तो फूलों से थोड़ी सी हल्की सी छींटा देते हुए ओम भगवान श्री विष्णु नारायण नमो नमः, माता लक्ष्मी नमो नमः, भगवान शिवाय नमो शिवाय नमो शिवाय नमो, इस तरह से मंदिर जो भी मन आपके यहाँ पे फोटो में जितने भी भगवान विराजमान है सभी को स्नान कराएंगे। फिर भगवान गणेश जी को हम जनेऊ चढ़ाएंगे और कलावा स्वरूप वस्त्र चढ़ाएंगे। ओम वस्त्रम समर्पयामि, इस तरह से मंत्र अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है कोई बात नहीं, आप भगवान गणेश जी के नाम लेते हुए पूजन कर सकते हैं। फिर हम भगवान गणेश जी के साथ साथ भगवान श्री विष्णु नारायण और माता लक्ष्मी की जो फोटो है इसमें कलावा चढ़ाएंगे वस्त्र स्वरूप। और उसके बाद और लड्डू गोपाल जी को तो हमने पहले ही वस्त्र पहना के रखा है, तो आपको यहाँ पे अलग से कलावा चढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद हम सभी को टीका करेंगे और जिनको भी टीका करेंगे भगवान का नाम लेते हुए, जैसे ओम गांग गणेशाय नमो, ओम भगवते वासुदेवाय नमो नमः, श्री विष्णु नारायण नमो नमः, ओम शिवाय नमो, इस तरह से उस भगवान का नाम लेते हुए उनको पूजा किया जाता है।
माता लक्ष्मी को रोली या सिंदूर का टीका किया जाता है। आज के दिन माता लक्ष्मी और भगवान श्री विष्णु नारायण का साथ में जो पूजा करते हैं उनको धन धान्य के कभी कमी नहीं होती है। और कहते हैं कि ये जो 24 एकादशी और अधिक मास के समय जो 26 एकादशियाँ आती है, इसमें से सबसे कठिन व्रत जो है ये निर्जला एकादशी है। निर्जला एकादशी के दिन इतनी गर्मी में निर्जल रह के एकादशी के व्रत पालन करने वाले का 24 एकादशियों के समान फल मिलता है। भगवान गणेश जी को लाल फूल, दुर्वा घास चढ़ा दीजिएगा। और आज के दिन भगवान को मंजरी युक्त जो तुलसी होती है वो चढ़ाना बहुत अच्छा माना जाता है। तो देखिए संडे के दिन तुलसी नहीं चढ़ती है। इसके बाद अठारह तारीख को निर्जला एकादशी है। तो आप जो है ना, जो तुलसी नीचे है गमले में तुलसी के पत्ते गिरे हुए हैं, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, या पहले ही तुलसी के पत्ते आप निकाल के रख सकते हैं, फ्रिज में रख दो, ख़राब नहीं होगी, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद फूल चढ़ा दीजिए, ओम पुष्पम समर्पयामि, ओम पुष्पम समर्पयामि, ओम पुष्पम समर्पयामि। फिर गणेश जी को हम अलग से भोग लगा देंगे, क्योंकि गणेश जी के जो भोग होता है इसमें तुलसी दल नहीं चढ़ती है, तो हमेशा गणेश जी को अलग से भोग लगा सकते हैं, या भोग में आप तुलसी दल मत लगाइएगा, अलग से एक कटोरे में अलग से तुलसी दल लगा दीजिएगा। इसके बाद हम फल का भोग चढ़ाएंगे, क्योंकि आज के दिन ना फलाहारी व्रत है, और अगर आप निर्जल व्रत नहीं कर पाते हो तो आप फल खा के भी व्रत रख सकते हो। आप शुद्ध सात्विक आहार खा के सिर्फ पूजा भी कर सकते हो, लेकिन इसको बिल्कुल खाली नहीं छोड़ना है। जैसे मैंने व्रत नहीं रख सकती तो मैंने पूजा भी नहीं किया, ये नहीं करनी है, ठीक है। अब जो भी आप दान सामग्री लाए हो वो भी पूजा के स्थल में रखे, सब लोग हाथ लगाइए, भगवान को बोले कि भगवान हमारे जितनी सामर्थ्य है हमने पूजा दान करने की कोशिश किया, आप हमें सामर्थ्य और बढ़ाइए ताकि हम और दान कर सके, लोगों के और काम आ सके। इसके बाद देखिए एक पंखा जो होता है, खजूर का हो चाहे बांस का हो, कोई एक पंखे से भगवान को बहुत मृदुबंद बतास कीजिए, हवा कीजिए, बहुत अच्छा माना जाता है और जीवन में शीतलता लाती है। और इस पंखे का भी कहीं कहीं दान कर दिया जाता है और कहीं कहीं इस पंखे को रख दिया जाता है और लड्डू गोपाल जी के हवा करने के लिए, उनकी सेवा के लिए यूज़ करते हैं। तो आपके यहाँ पे जो भी नियम है आप कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जगह पे दान किया जाता है, ठीक है। पंखा जो है ना नया होना चाहिए अगर आप दान कर रहे हैं तो। इसके बाद हाथ में एक फूल, थोड़ी सी तिल लेके आप व्रत कथा पढ़ लीजिएगा। व्रत कथा आपको निर्जला एकादशी की व्रत कथा में दिया रहेगा, व्रत त्यौहार के बुक्स में दिया रहेगा, गूगल में आप सर्च करके देख सकते हैं या हमारे चैनल पर भी आकर आप सुन सकते हैं। निर्जला एकादशी का जो व्रत होता है ये 24 घंटा निर्जल रहा जाता है, यानी कि सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक का समय निर्जल रह जाता है। तो आप चाहे तो अगर आप पानी पीना चाहते हो तो सूर्योदय ब्रह्म मुहूर्त से पहले पानी पी सकते हो, निर्जला व्रत शुरू करना कर सकते हो। क्योंकि निर्जला एकादशी दोनों दिन आ रहे हैं, 17 तारीख और 18 तारीख, तो 17 तारीख को भी चावल नहीं खाना ही सर्वोत्तम होगा। कोशिश कीजिए, कोशिश क्या कीजिए, अगर आप व्रत रख रहे हैं तो 17 तारीख को भी चावल मत कीजिएगा, मत खाइएगा। और 18 तारीख को तो अगर निर्जल व्रत नहीं रख सकते हैं तो संकल्प में ही आप फलाहारी व्रत का ही संकल्प करें और फिर आप संकल्प करके आप जिस तरह से आपका शरीर साथ देता है उस तरह से व्रत करें। अगर व्रत भी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम पूजा आपको सुबह उठ के और शाम के टाइम पे दोनों टाइम जरूर करनी चाहिए।
अब आइए सब मिलके आरती कर लेते हैं। सबसे पहले हम गणेश जी की आरती करेंगे, फिर हम लड्डू गोपाल जी को आरती दिखाएंगे, उसके बाद हम भगवान श्री विष्णु नारायण को, लक्ष्मी माँ को आरती दिखाएंगे। आरती होने के बाद हाथ में थोड़ी सी जल लेंगे और तीन बार घुमा के भूमि में छोड़ देते हैं, आचमन कर लेंगे और इस तरह से जो ना आरती को शांत कर लेंगे। तो इसी तरह से बहुत ही सरल विधि से हम निर्जला एकादशी की पूजा कर सकते हैं। निर्जला एकादशी साल की सबसे बड़ी एकादशी है, सबसे ज़्यादा महत्व दान रखते हैं। अगर आप दान सामग्री नहीं लाई या आपके यहाँ से दान लेने वाले का कोई मुश्किल है, वो दान नहीं लेना चाहते, ऐसी जगह पे आप रहते हैं, तो आप सिंपली दक्षिणा जो है निकाल के रख लीजिए। जो भी इतने के भी दान करना चाहते हैं उतनी दक्षिणा आप निकाल के रख लीजिए और कोई भी ज़रूरतमंद व्यक्ति सब जगह रहते हैं, आप उनको जो है ना दान के स्वरूप वो पैसे दे सकते हैं। जल दान के लिए एक क्वेश्चन आया था कि जो दस वाले बॉटल्स आते हैं, ब्रिसलरी वाले बॉटल्स आते हैं, क्या वो दान कर सकते हैं? तो हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप जल दान ही कर रहे हैं अल्टीमेटली, तो आप दान कर सकते हैं। फल का, जल का, छाता, जूता, बिस्तर, कॉटन के वस्त्र, जल, हंडी और फल, जो भी रसीले फल होता है वो सारे फल, पैसे, दक्षिणा, ये सारी चीज़ें आप जो है ना दान कर सकते हैं। तो दान कितना करेंगे, कैसे करेंगे, किन को करेंगे, मैंने बता दिया। ब्राह्मण को दान करना सर्वोत्तम माना गया है। इसके अलावा आप पुरोहित, ब्राह्मण, मंदिर में अपनी कोई भी ज़रूरतमंद व्यक्ति को दान कर सकते हैं। आज की वीडियो यहीं तक है। राधे राधे।